फ्रेंड्स, हम जैसे yono SBI ओपन कर देते हैं, ओपन करने के बाद यहाँ पे हम जैसे ही लॉगिन पे क्लिक कर देते हैं एंड mpin डाल देते हैं अपना, तो वहाँ पे इनकरेक्ट mpin बताता है, मतलब mpin गलत है ऐसे बताता है। एंड साथ में यूज़र आईडी एंड password भी फिल कर देते हैं तो वहाँ पे भी एरर आता है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे भी बताता है कि आपने जो यूज़र नेम password डाल दिया वो गलत है। अब ऐसी स्थिति में आप अपने password को या mpin को कैसे रीसेट कर सकते हो आज के इस वीडियो में जानने वाले हैं। मतलब वीडियो के एंड तक आपका प्रॉब्लम hundred and one percent solve होगा। तो आगे की जानकारी सच में आपके लिए हेल्पफुल है फ्रेंड्स। दिल से वीडियो को लाइक कर सकते हैं। इस वीडियो पे डेढ़ सौ लाइक का ही मैं टारगेट रख देता हूँ। तो चलिए without any waste of time let's start the video. चलिए सॉल्यूशन जाने के लिए मोबाइल को मैंने यहाँ पे रोटेट कर दिया। अब यहाँ पे फ्रेंड्स सबसे पहले यहाँ पे आपको क्रोम ओपन करना है। तो चलिए यहाँ पे मैं क्रोम ब्राउज़र ओपन कर देता हूँ। After opening Chrome browser friends यहाँ पे आपको गूगल में सर्च करना है SBI login. जैसे ईजी आप SBI login search करेंगे फर्स्ट साइड आपके सामने आ जाएंगे फ्रेंड्स। तो इस साइड पे आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पे जैसे आप क्लिक कर देते कंटिन्यू टू लॉगिन का ऑप्शन आपके सामने आएगा फ्रेंड्स। तो इस वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। काफ़ी आसान मेथड है। अब यहाँ पे आपके सामने आगे कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे user name password and etcetera जानकारी दी हुई है। तो यहाँ पे नीचे आना है फ्रेंड्स। नीचे आने के बाद यहाँ पे forget user name and login password, मतलब forget user name login password का ऑप्शन आएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। ईजी है। आफ्टर क्लिक करने के बाद आगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा, फॉरगेट माय login password ये ऑप्शन दिखाई देगा फ्रेंड्स। सबसे पहले यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद अगर आपको यूज़र नेम नहीं पता तो फॉरगेट यूज़र नेम पे आप क्लिक कर सकते हैं। अगर पता है तो फॉरगेट माय login password इस पर ही आपको क्लिक करना है। अब क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स आगे आपको नीचे पीले डब्बे में नेक्स्ट का बटन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक करना है। अब जैसे क्लिक कर देते फ्रेंड्स आगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे आपके सामने सबसे पहले यूज़र नेम डालने का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका यूज़र नेम आपको डालना है। Mobile banking and internet banking दोनों के लिए भी एक ही यूज़र नेम है, मतलब एक ही यूज़ होता है। तो जो यूज़र नेम है वो यहाँ पे डालिए फ्रेंड्स। अब यूज़र नेम डालने के बाद नीचे नीचे आपको बैंक का अकाउंट नंबर डाल देना है। अब जैसे अकाउंट नंबर डालते फ्रेंड्स, अब नीचे आपको कंट्री सिलेक्ट करनी है। यहाँ पे मैं इंडिया सिलेक्ट कर देता हूँ। अब जैसे सिलेक्ट करेंगे तो नीचे मोबाइल नंबर डालने का ऑप्शन है फ्रेंड्स। तो यहाँ पे आपका जो मोबाइल नंबर है, जो बैंक में रजिस्टर है, वही मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको डालना है। जिस मोबाइल नंबर पे internet banking mobile banking service चालू है उस नंबर को यहाँ पे फिल करना है। उसके बाद जो आपकी बर्थ डेट है वो यहाँ पे आपको नीचे फिल कर देनी है। तो फ्रेंड्स बर्थ डेट फॉर्मेट के अनुसार डाली। यहाँ पे साफ साफ लिखा है कि बर्थ डेट आपको कैसे डालनी है। बर्थ डेट डालने के बाद नीचे कैप्चा कोड आएगा, तो सिमिलर कैप्चा कोड यहाँ पे आपको फिल करना है फ्रेंड्स। अब फिल करने के बाद, भरने के बाद सबमिट पे क्लिक करना है नीचे पीले डब्बे पे। अब जैसे ही क्लिक कर देते हैं सबमिट के ऊपर, आपके मोबाइल पे एक ओटीपी आएगा फ्रेंड्स। तो उस ओटीपी को यहाँ पे आपको फिल करना है।
अब ओटीपी फिल करने के बाद नीचे कंफर्म का बटन दिखाई देगा फ्रेंड्स, तो इस पर क्लिक करना है, कंफर्म पे क्लिक करना। तो अब आगे आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। तीन तरीके से password को रीसेट कर सकते हो। फर्स्ट एटीएम से, सेकंड आप प्रोफाइल password डाल के password को रीसेट कर सकते हो एंड थर्ड आप बैंक में जाके password को रीसेट कर सकते हो। तो यहाँ पे हम सेकंड ऑप्शन का यूज़ करेंगे। तो यहाँ पे मैंने टिक कर दिया यूजिंग प्रोफाइल password के ऊपर। अब हमें सिंपली सबमिट पे क्लिक करना है। अब जैसे सबमिट पे आप क्लिक कर देते, क्लिक करने के बाद आपके सामने आगे प्रोफाइल password डालने का ऑप्शन आता है। तो यहाँ पे इजीली आपको प्रोफाइल password डालना है एंड सबमिट पे क्लिक करना है। अब जैसे सबमिट पे आप क्लिक कर देते हैं फ्रेंड्स, तो यहाँ पे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। फ्रेंड्स यहाँ पे आपको सेट करना है एक नया password. दोनों जगह पे सेम password डाले एंड एक strong password डाले फ्रेंड्स। अब जैसे ही password डालेंगे आपको सबमिट पे क्लिक करना है। आगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे साफ साफ लिखा है आपका login password यहाँ पे सक्सेसफुली रीसेट हो गया है। तो अब हमने यहाँ पे यूज़र आईडी का password ही रीसेट कर दिया। अब हमें आगे mpin सेट करना है। वो कैसे करें, सिंपली फ्रेंड्स यहाँ पे आपको yono SBI अभी ओपन करना है। अब ओपन करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे आपको वेट करना है, लॉगिन पे क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन पे आप क्लिक कर देते हैं, क्लिक करने के बाद यूज़र आईडी पे यहाँ पे साइड पे आपको क्लिक करना है पहले। अब क्लिक करने के बाद फ्रेंड्स यहाँ पे जो यूज़र आईडी एंड password, मतलब जो नया password बनाया है वो password डालिए एंड लॉगिन पे क्लिक करिए। अब फ्रेंड्स आगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आएगा। तो यहाँ पे नीचे नेक्स्ट का बटन होता है, वीडियो एडिटिंग के कारण यहाँ पे गया है, उस पर क्लिक करना है फ्रेंड्स। सो आफ्टर क्लिक करने के बाद आगे आपको mpin सेट करना है। तो यहाँ पे दो बार सिमिलर mpin डाल देना है फ्रेंड्स। अब यहाँ पे सिंपली mpin बिल्कुल ना डालें, ओके। थोड़ा strong mpin यहाँ पे भी आपको डालना है फ्रेंड्स, ओके। अब mpin सेट करने के बाद yono SBI close करके ओपन करके चेक करिए, mpin एंटर करके चेक करिए कि आपका mpin सेट हो गया है या नहीं। तो यहाँ पे mpin आपका सेट हो जाएगा एंड एक नया password भी क्रिएट हो जाएगा यूज़र आईडी का। फ्रेंड्स तो अभी आप बड़ी आसानी से yono SBI को लॉगिन कर सकेंगे। चलिए यहाँ पे भी आपको प्रॉब्लम आ रही है तो ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं और किस टॉपिक पे आपको वीडियो चाहिए तो भी कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। क्या लगता है एक सही जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना चाहिए, बेल आइकॉन पे क्लिक करना चाहिए या नहीं? एंड एक हेल्पफुल वीडियो के लिए लाइक तो बनता है, लाइक ज़रूर करना। Thanks for watching this video. धन्यवाद।